नमिश्कार मैरुचा सिंग और आप देख रहे हैं सीरियूस भारत महराज्टर की राजनेती में बड़ा नाम रहे और बॉलिवुड में सल्मान खान जैसे लोगों की करीबी रहे बाबा सिद्धिकी की मुंबई के बांदरा में गोली मार कर हत्या करती गई विचाचट वर्षके थे और लग्जरी लाइफ जीते थे इसके साथ ही समाज सेवा से जुड़े कारियों में भी बड़ चड़ कर हिस्सा लेते थे बाबा सिद्धिकी के अपने पीछे करोणों की समपत्ती छोड़ गया है जिसका खुलासा उन्होंनी 2014 में लुकसभर चुनाओ लड़नी के दौरान किया था और उस समय अपनी नेटवर्ट 76 करोण रुपे बताई थी महीं बाबा सिद्धिकी की मौत की खबर सुनकर पूरा बॉलिवर्ट गब में टूप गया है उनकी मौत से राजनेता से लेकर कई बॉलिवर्ट सेतारे भी काफी दुखी है सलमान खान और बाबा सिद्धिकी की दोस्ती काफी गहरी थी बाबा सिद्धिकी ही वो शक्स थे जिनोंने सालों से चली आ रही सल्मान और शारुक खान के बीच की लड़ाई को खत्म करवाया था राजनीती में बड़ा नाम और बॉलिवुड से गहरा कनेक्शन रखने वाले बाबा सिद्धिकी का सियासी सफर भी काफी रोचक रहा बाबा सिद्धिकी की कभी मुंबई में घड़ी बनाने का वो कारी करते थे उन्होंने घड़ी बनाने से लेकर विधायक और मंतरी तक का सफर तै किया तो चलिए हम आपको बताते हैं कि बाबा सिद्धिकी का राजनीतिक सफर कैसा था और कहां कहां उन्होंने चुनाओ लड़ा और कहां से जीत हार का सामना करना पड़ा देखी हमारी इस खास रिपोर्ट में विहार के पटना में जन्वे जियाउदीन सिद्धिकी यानी बाबा सिद्धिकी ने अपना राजनीतिक करियर ग्रैंड ओल्ड पार्टी कॉंग्रस के साथ शुरू किया मुंबई में National Students Union of India यानी NSUI के एक सदस्य के तोर पर उन्होंने कई छात्र आंदलोनों में हिस्सा लिया और देखते ही देखते हैं वो पार्टी में उपर भी चड़ते चले गए साल 1980 में सिद्धिकी को बांदरा तालुका यूथ कॉंग्रिस का महाज़चे बना दिया गया दो साल के बाद वो इसके अध्धक्ष भी बना दिये गए कहा जाता है कि बता और काउंसलर अपने कारिकाल के दौरान बाबा सिद्धिकी की कॉंग्रेस सांसद सुनील दत के करीबी भी बन गए थे दत के साथ ये कनेक्शन उन्हें 1999 में बांदरा वेस्ट विधान सभा कर टिकेट दिलाने में काफी एहम साबित हुआ था सिद्धिकी 1999 में पहली बार बांदरा वेस्ट के विधायक बने और 15 साल तक इस शेत्र के प्रतिनीथी के तोर पर काम किया इन 15 सालों में सिद्धिकी कॉंग्रिस का मुस्लिम चहरा बन चुके थे हाला कि उनके राजनीतिक कैरियर को जटका तब लगा जब वो 2014 के विधान सभा चुनाओं में अपनी सीट बिजेपी के आशीश से लाड़ से हार गये सिद्धिकी ने भले ही इसके बाद चुनाओं नहीं लड़ा लेकिन अपने बेटे जिशान को बांधरा इस से कॉंग्रिस का टिकट जरूर दिलवाया जिशान शिवसेना के इस गड़ में 5000 वोटों से जीतने में कामियाब भी रहे लेकिन सिद्धिकी और कॉंग्रिस के बीच रिश्टों में खटास तबाई जब ग्रैंड ओल्ड पार्टी ने महाराश्ट में शिवसेना से हाथ मिला कर महाविकास अगारी बनाने का फैसला कि बेरहाल जब लोकसभा चुनाव 2024 से पहले एंसीपी का बटवारा हुआ और महाराश्ट की सियासी हवा बदली तो सिद्धिकी को अपने राजनीतिक केरियर को फिर से खड़ा करने का एक मौका दिखा जहां इस साल फरवरी में उन्होंने कॉंग्रिस के साथ अपने करीब प वो थी उनकी इफ्तार पार्टियां जी हां हर साल रमजान के मगने में एक दिन बाबा सिद्धिकी के एक इफ्तार पार्टी का आयोजन किया करते थे जिसमें राजनीति से लेकर बॉलिवुड दुनिया तक के कई जाने माने चहरे सामने नजर आते थे साल 2013 में सिद्धिकी के इफ्तार पार्टी ने कई लोगों की निगाहें खीचिये इसकी वज़य थी बॉलिवुड के दो सितारों का साथ आना इस इफ्तार पार्टी में बॉलिवुड के बाचार चारुक खान और हिंदी फिल्म इंडिस्ट्री के सुल्तान सलमान खान साथ नजर आये थे माना जाता है कि इस इफ्तार पार्टी में बाबसिद्धिकी ने दोनों के वीच का मनमटाओं खत्म कर दोस्ती को दोबारा जिन्दा कर दिया था फिलाल के लिए इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों की जानने के लिए आप देखते रहें सी नियूस भारत हर खबर आपके साथ आपके हाँ